Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Nursing Notes. और आज की इस वीडियो में बताएंगे आपको introduction of nutrition और इसके जो टाइप्स होते हैं foods, major and minor nutrients के बारे में। सबसे पहले इसका देखेंगे इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन इसका ये पीडीएफ आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में पढ़ाई जाएगी। सबसे पहला पॉइंट है science of food and its relation to the health called nutrition. भोजन का विज्ञान और पोषण नामक स्वास्थ्य से संबंध है इसका। इसका सेकेंड पॉइंट है six classes of nutrients need by human body, example protein, fat, carbohydrate, minerals, vitamins and water. मानव शरीर द्वारा आवश्यक पोषक तत्वों की छह क्लासेस होती है, मतलब क्या क्या होती है? Protein, fat, carbohydrate, minerals, vitamins and water. तो ये थे हमारा जनरल Introduction Of Nutrition. अब न्यूट्रिएंट क्या होता है? न्यूट्रिएंट ऑर्गेनिक और inorganic complex in food called nutrient. तत्व जो होते हैं उसको कहेंगे हम न्यूट्रिएंट। फूड्स और liquids that supply the body with a chemicals necessary for metabolism. खाद्य पदार्थ या तरल जो पदार्थ होते हैं उनका पचन आवश्यक रसायनों के साथ शरीर को आपूर्तित यानी आवश्यक होता है। इसका थर्ड पॉइंट है essential nutrients are those content that the body either can not synthesis और synthesis qualities not sufficient to meet needs. Hindi इसका अर्थ है आवश्यक पोषक तत्व के वे सामग्री है जो शरीर या मात्रा को संश्लेषित या संश्लेषित नहीं कर सकता है, जो कि ज़रूरत को पूरा करने के लिए आवश्यक होता है। इसका मतलब जो है जो आवश्यक जो होती है उसी चीज़ों को ये क्या करेगा, ग्रहण करेगा, अवशोषण करेगा। इसके बाद इसके ग्रुप्स देखेंगे। Nutrients may be divided into two major group. दो मेजर ग्रुप में डिवाइडेड है। सबसे पहला है मैक्रोन्यूट्रिएंट और प्रॉक्सिमेट प्रिंसिपल। ये हमारा पहला क्या है ग्रुप है जिसके अंदर protein, fat and carbohydrate called macro nutrient. Macro जो मैक्रो जो न्यूट्रिएंट होते हैं बड़े न्यूट्रिएंट कौन कौन से? Protein, fat and carbohydrate called macronutrient और proximate principle because they are form the main bulk of the body. ये मेन बॉडी का पार्ट बनाते हैं, इसको हम इसके लिए मैक्रोन्यूट्रिएंट कहते हैं। सेकेंड जो है हमारा माइक्रोन्यूट्रिएंट, जिसके अंदर vitamins and minerals called micronutrient. Vitamins और मिनरल्स को हम क्या कहेंगे? Micronutrient. They are require in small amount in the body. इनकी जो मात्रा होती है बॉडी को कम होती है, इसलिए इसको हम माइक्रोन्यूट्रिएंट कहते हैं। यही इसके अंदर हिंदी में लिखा हुआ है। पोषक तत्वों को दो भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहला है मैक्रो पोषक, जिसमें प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट जैसे माइक्रोन्यूट्रिएंट कहा जाता है, क्योंकि ये हमारे भोजन का मुख्य स्टॉक बनाते हैं। ठीक है, इसके बाद सूक्ष्म पोषक यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट, विटामिन्स और खनिज यानी मिनरल्स, जिन्हें माइक्रोन्यूट्रिएंट कहते हैं, क्योंकि वे शरीर में कम मात्रा में आवश्यक होते हैं। ये बहुत ही कम मात्रा में आवश्यक होते हैं बॉडी को। इसके बाद classification of food, classification of food देखेंगे। सबसे पहला है based on sources of origin. Origin के यानी स्रोत के आधार पर पहला पॉइंट हमारा फूड फ्रॉम एनिमल ओरिजिन्स। किससे? एनिमल के थ्रू कौन कौन से होते हैं, जैसे कि milk, meat, eggs, fish and cheese, ये होते हैं हमारे एनिमल के थ्रू। इसके बाद सेकेंड होते हैं food from vegetable origins like celeries, pulses, green leafy vegetables and fruits. ये थे हमारे based on origin animal and vegetable के अकॉर्डिंग। सेकेंड जो फूड है बेस्ड ऑन केमिकल नेचर, जिसके अंदर protein, fat, carbohydrate, vitamins and minerals include है। पांच केमिकल नेचर के अकॉर्डिंग होते हैं। इसके बाद थर्ड है बेस्ड ऑन फंक्शन। फंक्शन के अकॉर्डिंग कौन सा है पहला हमारा energy giving food such as carbohydrate and fat. जो कार्बोहाइड्रेट एंड फैट जो होता है वो हमारा क्या एनर्जी प्रोवाइड करता है। इसके बाद सेकंड जो फूड है वो protective food such as vitamins and minerals. Vitamins and minerals जो होते हैं वो प्रोटेक्टिव होते हैं। इसके बाद लास्ट होता है हमारा बॉडी बिल्डिंग एंड रिपेयरिंग। जो बॉडी बिल्डिंग मतलब जो फंक्शन के आधार पर होते हैं वो इसके अंदर इंक्लूडेड किया गया है। और यही बात हिंदी में उत्पत्ति के स्रोत पर आधारित, मतलब पशुओं के भोजन से, जैसे दूध, मांस, अंडा, मछली, पनीर आदि। इसके बाद सेकेंड है अनाज, दालों, हरी पत्तेदार सब्जियों और फलों की तरह सब्जी की उपस्थिति में। तो ये था हमारा उत्पत्ति के आधार पर सबसे पहला ओरिजिन। सेकेंड है रासायनिक प्रकृति के आधार पर, जिसमें प्रोटीन हो गया, वसा हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, विटामिन हो गया एंड खनिज यानी मिनरल्स हो गए। फंक्शन यानी कार्य के आधार पर ऊर्जा देने वाले भोजन जैसे कार्बोहाइड्रेट और वसा, विटामिन्स और खनिज जैसे सूक्ष्मात्मक भोजन होते हैं, और बॉडी बिल्डिंग्स मरम्मत के लिए जो पोषण होते हैं उसके अंदर इंक्लूडेड हैं।
तो ये थे हमारे Introduction Of Nutrition. इसके बाद हम आगे की जो वीडियो में बताएंगे प्रोटीन, फैट एंड कार्बोहाइड्रेट के, हाइड्रेट के बारे में प्रॉपर डिस्क्रिप्शन। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारे ऑफिशियल वेबसाइट है Nursing nurse exam dot blogspot, नीचे लिख देता हूँ ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम, इसके ऊपर जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा Nutrition क्या होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल Nursing Notes को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.